वेल, आपने कभी ऐसा सुना है कि आप बैंक में लोन लेने गए और बैंक मैनेजर आपको बोलता है कि भाई अपनी डिग्री ले आओ और हम आपको लोन दे देंगे। मतलब अगर आपने बीटेक किया हुआ है तो आपको लोन मिल जाएगा, एक करोड़ का लोन मिल जाएगा। आप कहोगे कैसी बातें कर रहे हो, कभी डिग्री के बेसिस पे लोन मिलता है क्या? पर फिर हमारी जो सोसाइटी है ये डिग्रीज के पीछे इतनी पागल क्यों है? मतलब आप अपने घर में देख लीजिए, अपने आसपास देख लीजिए, लोग सिर्फ वो डिग्री के पेपर के पीछे पड़े हुए हैं कि हमारे पास डिग्री आ जाए तो हम लाइफ में सक्सेसफुल बन जाएंगे। पर एक्चुअल में जब आपको पैसा चाहिए होगा अपने घर के लिए, अपनी गाड़ी के लिए, अपने बिजनेस के लिए, उसे एक्सपैंड करने के लिए, और पैसा क्यों चाहिए होगा इसके ऊपर हम बात करेंगे, तो आपको आपकी डिग्री के ऊपर कोई लोन नहीं मिलेगा। आप देखोगे वो लोग जो आपसे कम पढ़े लिखे हैं उन्हें लोन भी ज़्यादा मिल जाता है, वो पैसे भी ज़्यादा कमा लेते हैं। भाई ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हमें हमेशा से डिग्री की वैल्यू दिखाई जाती है, पर फाइनेंशियल स्टेटमेंट बिल्ड करने के ऊपर कभी वैल्यू नहीं दिखाई जाती, कभी बात ही नहीं होती। क्योंकि जो स्कूल में टीचर्स पढ़ा रहे हैं, आप बड़े ध्यान से देखिए, उनकी खुद की सैलरीज बहुत कम है। और आजकल तो मैं देखकर हैरान हो रहा हूँ, स्कूल में और कॉलेजेस में आ गए हैं टॉपिक्स Entrepreneurship. Entrepreneurship सिखाएंगे, कौन सिखा रहा है? जो पंद्रह साल से उसी स्कूल में जॉब कर रहा है। मतलब सॉरी टू से, बट बात यह है कि Entrepreneurship एंटरप्रेन्योर सिखाए समझ आता है, फाइनेंस वो सिखाए जिसके खुद के फाइनेंसेस सही है समझ आता है, है ना। जैसे डॉक्टर अगर ऑपरेशन करे समझ आता है, बट मैकेनिक ऑपरेशन करे समझ नहीं आता। बिल्कुल वैसे ही हो जाता है। आप एकेडमिक्स मतलब जो सब्जेक्ट्स है, मैथमेटिक्स पढ़ाना समझ आ रहा है, बट Entrepreneurship पढ़ाना समझ नहीं आ रहा। सिमिलरली जिस इंसान के खुद के फाइनेंसेस सही नहीं है, मतलब जो आदमी पचास हजार रुपए के एक स्कूल में जॉब कर रहा है, डेफिनेटली लाइफ में वो बहुत अच्छा नहीं कर रहे। तो अगर उन्हें बहुत अच्छा करना है तो कुछ और करना पड़ेगा या उसके साथ कुछ और करना पड़ेगा। और अगर वो बहुत अच्छा करेंगे तो शायद पचास हजार की जॉब नहीं करेंगे। पॉइंट यहां पर यह है, मैं आप लोगों की बात कर रहा हूं, बात ये नहीं कोई काम छोटा बड़ा नहीं होता, टीचर बहुत ही नोबल प्रोफेशन है, बट बात यह है यार उनकी भी खुद की लाइबिलिटीज बहुत ज्यादा है, वो भी घर पर रह रहे हैं, उनके भी खर्चे हैं। आप समझो अगर कोई स्टैनफोर्ड का टीचर है, ऑक्सफोर्ड का टीचर है, तो उसे पचास हजार नहीं मिल रहे, उनके पास बहुत पैसा है ऑलरेडी। बट पॉइंट यहां पर यह है कि अगर आप अंडर पेड एम्प्लॉयज से ये एक्सपेक्ट करोगे कि वो एक्स्ट्राऑर्डिनरी टीचिंग्स दें हमारी आने वाली जनरेशन को, तो this is not possible. Point यहां पर यह आता है कि हमें कभी ये क्यों नहीं सिखाया जाता कि हमें अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनानी है जिसके बेसिस पे आपका बैंक मैनेजर आपको लोन देने के लिए रेडी हो जाएगा तुरंत, अगर वो अच्छी होगी तो। पर अब फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में होती क्या चीज़ें, देखो मैं आपको सिंपली बता रहा हूँ, यहाँ पे हम कोई अकाउंट्स नहीं सीख रहे, हम सीधा बात कर रहे हैं आप लाइफ में ग्रो करोगे। देखो मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ फाइनेंशियल स्टेटमेंट से पहले हम बात कर रहे थे कि आपको डेट की, लोन की जरूरत पड़ सकती है लाइफ में। आप देखोगे हर बड़ा आदमी, चाहे वो रतन टाटा जी हो चाहे मुकेश अंबानी जी हो, लोन तो लिया हुआ उन्होंने, उनकी कंपनी ने लोन लेकर वो ग्रो कर रहे हैं। तो अगर लोन लिया जाता है तो लोन किस बेसिस पे मिलता है? और पॉइंट नंबर टू, आप लोगों को हो सकता है लाइफ में इसकी जरूरत क्यों हो? होम लोन एक अलग चीज है, कार लोन समझ आ रहा हो सकता है बिजनेस के लिए लोन लेना हो। आपको ये समझ आ रहा है एक ऐसा बिजनेस है जिसमें हमें साल का तीस परसेंट का प्रॉफिट हो सकता है, बट अगर आपके पास एक करोड़ रुपया है तो आपको तीस लाख का प्रॉफिट होगा।
बट अगर आपके पास 10 करोड़ रुपए होंगे, प्रॉफिट परसेंटेज सेम होगा, बट आपको 3 करोड़ का प्रॉफिट होगा। और अगर ये पैसा लोन पर भी आया, उसमें कुछ ब्याज भी लगी हुई है, वो भी दे देंगे, तब भी हमें कई करोड़ रुपए बच जाएंगे। तो अब ये समझते हैं कि अगर आपको कभी लाइफ में लेवरेज की जरूरत पड़ेगी तो वो कैसे मिलेगा। आज हम बात कर रहे हैं आपके फाइनेंशियल आईक्यू को बढ़ाने के ऊपर। अब इंटेलिजेंट बहुत सारे लोग हैं, वॉरेन बफे कहते हैं अगर आपका आईक्यू स्कोर बहुत अच्छा है तो थोड़ा बहुत दान दे दो, क्योंकि अगर आप स्टॉक मार्केट से पैसा बनाने की सोच रहे हो तो आपको बहुत ज्यादा एक्स्ट्राऑर्डिनरी आईक्यू की जरूरत ही नहीं है। और सिमिलरली फाइनेंशियल आईक्यू की जब हम बात करते हैं तो वो एक्स्ट्राऑर्डिनरी कुछ है नहीं, बेसिक चीजें हैं जो आपको समझनी जरूरी है। क्या क्या आता है, अभी हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट की बात करते हैं और फिर हम बात करेंगे आप अपना फाइनेंशियल आईक्यू कैसे बढ़ाने वाले हैं। तो अब जब हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट की बात कर रहे हैं तो आप यहां पर समझिए चार चीजें हैं मुद्दे की बातें। एक है आपकी सबसे पहले आपकी इनकम जो आप कमा रहे हैं, दूसरी होती है आपके एसेट्स, तीसरी होती है आपके एक्सपेंस, और चौथा है आपकी लायबिलिटीज। अब मैं आपको एक सिंपल सी चीज समझाता हूं। जब हम इनकम में से एक्सपेंस को माइनस कर देते हैं तो यहां पर आ जाता है हमारा प्रॉफिट, जिसके ऊपर आपको टैक्स लगता है। और अगर आप एसेट में से लायबिलिटी को घटा देते हैं तो यहां से आ जाती है इंसान की नेटवर्थ, आपकी वर्थ कितनी है। तो हम बोलते हैं ना 100 करोड़ की नेटवर्थ है इसकी, क्योंकि उसके पास 100 करोड़ के एसेट्स होंगे और ना के बराबर लायबिलिटीज होंगी, तो इसी से उसकी नेटवर्थ निकल गई। और अगर एक आदमी बहुत अच्छे प्रॉफिट्स बना रहा है वो भी एक बहुत अच्छी चीज है। पर ये चार चीजें आपको लाइफ में बहुत ऊपर लेकर जा सकती है अगर आपने इन्हें समझना शुरू किया। लोग इन चीजों के ऊपर ध्यान नहीं देते, बड़ा मतलब हम ना नेग्लिजेंस वाली जिंदगी जी रहे हैं। नेग्लिजेंस समझते हो, जो चल रहा है ठीक है, जो हो रहा है ठीक है। अब अगर आपने इन चार चीजों को समझने की जरूरत यहां तक करी है कि ये चलो समझते हैं, तो एसेट वो चीज होती है जो आपकी जेब में पैसा लेकर आती है, लायबिलिटी वो चीज होती है जो आपकी जेब से पैसा लेकर जाती है। हमें ये समझ आ गया अभी तक अगर आप इस सीरीज के अंदर है कि हमें एसेट्स को बिल्ड करना है, ऐसी चीजें जो हमारी जेब में पैसा लेकर आए, और ऐसी चीजों को कम करना है जो हमारी जेब से पैसा लेकर जाए। हमें अपनी इनकम बढ़ानी है और एक्सपेंस को कम करना है। ये बिल्कुल सिंपल चीज है, इतनी सिंपल है, बट फिर भी ये फाइनेंशियल आईक्यू की अगर मैं बात करूं, डेवलप्ड कंट्रीज के अंदर ऐसे लोग जिन्हें ये चार चीजें डिटेल में पता हो, 10 में से 4 लोगों को पता होती है, 6 लोगों को नहीं पता होती। और डेवलपिंग कंट्रीज जैसे कि इंडिया, इंडिया के अंदर 10 में से 8 लोगों को ये चार चीजें नहीं पता होती। आज आप मेरे चैनल पे सुन रहे हो तो बड़ा कॉमन है, बट अगर आप अपने आसपास किसी इंसान से पूछो कि भाई नेटवर्थ क्या होती है, एसेट्स क्या होते हैं, लाइबिलिटीज क्या होती है, तो वो नेग्लिजेंस में जी रहे हैं, उन्हें डिटेल में नहीं पता। आपको क्या हो सकता है उन्हें नाम नहीं पता हो, कॉन्सेप्ट पता हो, तो कॉन्सेप्ट ही पूछ लो। अब बात आती है कि आप अपनी इनकम कैसे बढ़ाने वाले हो, एसेट्स को कैसे बढ़ाने वाले हो। एक दिन में नहीं होगा, एक दिन में नहीं होगा, पर फोकस यहीं पर होना चाहिए कि मेरे एसेट्स बिल्ड हो, multiple source of income build हो। अब अपना फाइनेंशियल आईक्यू बढ़ाने के लिए आपको तीन चीजों पर सबसे पहले काम करना है। एक चीज, आपको बजटिंग करनी है। ऐसा नहीं है कि शॉपिंग पे गए, दस हजार का जूता समझ आ रहा तो वो खरीद लिया। हो सकता है वो आदमी पच्चीस हजार रुपए कमा रहा हो, तीस हजार रुपए कमा रहा हो, आज आपके पास पैसे पड़े हैं, आपने चार महीने सैलरी जोड़ी, आपके पास एक लाख रुपए जुड़ गया अकाउंट में, एक लाख रुपए जुड़ गया, बट क्या आप दस हजार का जूता खरीद सकते हो? आपको अगर उसमें एक लाख रुपए है तो सही, तो वो खरीद सकता भी, दस हजार रुपए खर्च करना क्या बड़ी बात है, बट बड़ी बात है। यहां पर आपको एक रूल समझना है, बजटिंग का एक सिंपल सा रूल होता है। हम फाइनेंशियल आईक्यू बढ़ाने की बात कर रहे हैं तो आपको भी अपना आईक्यू बढ़ाना है। रूल समझना है, फिफ्टी थर्टी ट्वेंटी रूल। अब ये हंड्रेड परसेंट हो गया ना, तो अगर आदमी कोई पच्चीस हजार कमा रहा है, पचास हजार कमा रहा है, उसे कैसे खर्चा करना है ये इस रूल के हिसाब से आप कर सकते हो। बट ये रूल मेरे हिसाब से सिर्फ तब तक वैलिड है जब तक किसी आदमी की सैलरी या इनकम चार लाख रुपए से कम है। चार लाख के ऊपर चीजें बदल जाती है, वक्त बदल जाता है, जज्बात बदल जाते हैं, बंदे का लेवल भी बदल जाता है। तो कहने का मतलब है चार लाख से ऊपर आप कमा रहे हैं तो फिर आप ज्यादा सेव कर पाएंगे, इसे समझो। इसका मतलब यह है कि फिफ्टी परसेंट आप जो भी कमा रहे हैं वो आपकी नीड्स में जाना चाहिए। अब भाई घर का राशन पानी है, बच्चों की स्कूल की फीस है, कुछ कुछ ऐसी चीजें हैं जो नीड्स है, मतलब रोटी कपड़ा मकान वाली बातें जो हैं वो आपकी नीड है। तो आप जो भी कमा रहे हैं वो अपनी बेसिक प्राइमरी नीड्स के ऊपर आप फिफ्टी परसेंट का खर्चा कीजिए। तीस परसेंट जो है वो आप अपनी चाहतों के ऊपर लगा सकते हैं, जैसे कि शूज लेना। बट अगर हम बात करें कोई आदमी पच्चीस हजार कमा रहा है तो दस परसेंट होता है पच्चीस सौ और तीस परसेंट होता है साढ़े सात हजार। तो साढ़े सात हजार आपको मैक्सिमम एलोकेशन है एक महीने का उन चीजों के ऊपर जो आपकी चाहते हैं। तो चाहत अगर हम देखें, हमारी ये दस हजार का जूता और हमारा बजटिंग का एक रूल कह रहा है यार तीस परसेंट से ऊपर जाएगा तो पंगे में आ जाएगा। तो आप अपने जो शूज लेना चाह रहे थे जो आपकी वांट्स में आ रहा था उन्हें अफोर्ड नहीं कर सकते। और अगर आपने खरीद भी लिए, मान लो साढ़े सात हजार वाले खरीद लिए, तो फिर पूरे महीने और आप अपने वांट्स पे और खर्चा नहीं कर पाएंगे। अगर आप पच्चीस हजार कमाते हैं, आप ज्यादा कमाते हैं, तो आपका ये फॉर्मूले के अकॉर्डिंग चीजें चेंज हो जाएंगी, एलोकेशंस बदल जाएंगे। और ट्वेंटी परसेंट मिनिमम, मिनिमम आपको सेव करना ही चाहिए। अगर आप सेव नहीं कर रहे हैं तो आप अपनी फैमिली को एक ट्रबल में डाल रहे हैं, अपने फ्यूचर को, अपने फाइनेंशियल फ्यूचर को एक खतरे में डाल रहे हैं, क्योंकि आप कमा तो रहे हैं और सारा उड़ा रहे हैं। तो एक वो पता नहीं इंटरनेट पर कोई वीडियो मैं देख रहा था, तो एक वीडियो आ गई कि जिस तरीके से कमाया उस तरीके से उड़ाया। जस्ट मैं एग्जैक्ट नहीं बोल पाऊंगा क्योंकि मुझे कुछ उसका मीनिंग याद है, तो मैं आपको दोबारा से बोल रहा हूँ, तो पार्डन मी फॉर that. तो कुछ ऐसा था, कोई शेर व शायरी चल रही थी, तो उन्होंने बोला कि जिस तरीके से हमने कमाया उसी तरीके से हमने उड़ाया, नोटों पर हमने कभी रबड़ नहीं बांधी।
कमाया जैसे उसी शान से उड़ाया भी।
कमाया जैसे उसी शान से उड़ाया भी, कभी भी नोट पे हमने रबर नहीं बांधा।
तो ये सुनने में बड़ा अच्छा लगता है, पर भाई नोटों पे रबड़ बांधनी पड़ती है। वो आपने देखे ना बनिए, नोटों पे रबड़ बाँध के रखते हैं तो वो धीरे धीरे जुड़ जाता है, उनके पास गड्डियाँ इकट्ठी हो जाती हैं। और जो लोग नोटों पर रबड़ नहीं बांधते ना, वो नोट कहाँ चले जाते हैं पता नहीं लगता। तो ये आदत डालिए, आप गुजराती मारवाड़ी बनियों से सीखिए कि भाई नोटों पर रबड़ बांधनी जरूरी है। लक्ष्मी माता बड़ी चंचल होती हैं, कभी एक के घर कभी दूसरे के घर, तो उन्हें संभाल के रखना बड़ा जरूरी है। तो यहाँ पर 20% आप सेव कीजिए, this is a formula for budgeting. अगर ये भी नहीं हो पा रहा तो आपका फाइनेंशियल आईक्यू वीक है। पॉइंट नंबर टू, अब जो आपने जोड़ा सेव किया, सिर्फ सेविंग से नहीं आप अमीर बनेंगे, है ना। हमने सुना इन्फ्लेशन पैसे को खा रहा है, तो फिर दूसरी चीज आ जाती है इन्वेस्टिंग। अब इन्वेस्टिंग आप चाहे डाइवर्सिफाइड कीजिए, चाहे आप बिल्कुल कॉन्सेंट्रेटेड कीजिए, ये आपकी चॉइस है। हमने आपको इन्वेस्टिंग पे बहुत सारी वीडियोस भी दी है। अगर आप छोटे पैसे से शुरू करना चाहते हैं, ईटीएफ इन्वेस्टिंग से शुरू कीजिए। आप मेरी नो लॉस वाली वीडियो देख सकते हो, बहुत ही अच्छी वीडियो है वो, मैं खुद आपको सजेस्ट करूंगा। आपके पास पैसा ज्यादा जुड़ जाता है, आप रियल एस्टेट में इन्वेस्ट कर सकते हो, बट इन्वेस्ट करो। जो लोग इन्वेस्ट करते हैं वो लोग अमीर बनते हैं, and that is the full stop. उसके आगे और कुछ नहीं है। आपको इन्वेस्टर बनना है, और जब आपके पास ज्यादा पैसे आ जाए तो दूसरों के धंधे में पैसा लगाना शुरू कर देना ना, शार्क टैंक पे चले जाना। फाइनली तीसरी चीज जो, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो लोग इग्नोर करते हैं, दैट इज डेट मैनेजमेंट। देखो उधार गलत नहीं होता है ना। अगर आप आईफोन उधार पर ला रहे हो तो शायद मेरे हिसाब से गलत है, बट अगर आपने होम लोन लिया, उससे आपने अपना घर बना लिया सपनों का, मैं जरूरी नहीं है आपको समझना पड़ेगा, बट मेरे हिसाब से वो गलत नहीं होगा। आप अपने व्यापार को बढ़ाने के लिए लोन लेते हो तो वो गलत नहीं है, आप, आपकी डायरेक्शन सही है, आप सोच सही रहे हो। और डेट को मैनेज करना बहुत जरूरी है। बट ज्यादातर लोग इंडिया के अंदर किस किस तरीके के लोन ले रहे हैं? Personal loan. पर्सनल लोन क्यों, क्यों, क्यों लेते हैं लोग? घर को रिनोवेट कराने के लिए, घर में शादी आ जाती है उसके लिए, इमरजेंसी आ जाती है उसके लिए, इंश्योरेंस नहीं कराते, कोई इमरजेंसी आ जाती है, हेल्थ इंश्योरेंस नहीं है, इमरजेंसी आ जाती है, इसलिए लोग लोन ले लेते हैं, पर्सनल लोन्स। ये डेट मैनेजमेंट बहुत जरूरी है। और अगर आप डेट को ठीक, ठीक तरीके से मैनेज करते हैं, आप लोन लेते हैं, लोन को रीपे ढंग से करते हैं, तो आपका सिबिल स्कोर भी इंप्रूव होता है। तो आपके बैंकर को पता लगता है इसका सिबिल ठीक है, तो अगली बार आपको लोन मिलने के चांसेस ज्यादा हो जाते हैं। बट जिस इंसान का सिबिल फॉर्म ही नहीं है, उसका सिबिल खराब है, मतलब लोन लिया और पैसे नहीं दे पाए, तो फिर आपका सिबिल खराब हो जाएगा, लोन नहीं मिलेगा। अब पॉइंट यहां पर यह आता है, ये जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट की मैंने बात करी, इसके अंदर जो चार मेजर चीजें हैं, आपकी रेगुलर इनकम का एक ट्रैक रिकॉर्ड इंपॉर्टेंट क्या है, बात ये नहीं साल में एक बार कमाया, जो आप कमा रहे हैं आपका बैंकर देखेगा कंसिस्टेंटली कमा रहे हैं नहीं कमा रहे।
जो भी कमा रहे हैं, अगर आपकी सैलरी आती है तो हर महीने आती होगी, आप पैसा कमाते हैं, प्रॉफिट कमाते हैं, वो डिपेंड आपका बिजनेस टू बिजनेस के ऊपर करता है। बट वो ये देखेगा फिर कंसिस्टेंटली हर साल आपके या हर क्वार्टर में प्रॉफिट्स बढ़ रहे हैं, प्रॉफिट्स कैसे चल रहे हैं, सेल्स बराबर चल रही है नहीं चल रही, ये कुछ चीजें हैं जो आपको समझनी जरूरी है, इन्हें बिल्ड करना पड़ता है, इनके ऊपर ध्यान देना पड़ता है कि यार मेरे को ना डिग्री से मतलब नहीं है, मेरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट सॉलिड होनी चाहिए, कोई देखे और बोले अरे आदमी सॉलिड है। दूसरी चीज, मेरे एक्सपेंस जो बुक्स में हो रहे हैं, एक्सपेंस होना गलत बात नहीं है, आपके बिजनेस एक्सपेंसेस हो सकते हैं, तो जो आपके एक्सपेंस हो रहे हैं वो किस डायरेक्शन में लग रहे हैं। अगर आपके एक्सपेंस बिजनेस को एक्सपेंड करने में लग रहे हैं बहुत बढ़िया है। सिमिलरली एसेट्स, क्या आपके time to time assets build होते जा रहे हैं या एसेट्स कम होते जा रहे हैं, तो वो आपकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट में दिखेगा। अगर आपके पास कोई घर है, रियल एस्टेट है, तो आप एसेट में डालोगे ना, आपकी मशीनरी एसेट्स में जाएगी। तो आपके पास ऐसे क्या-क्या चीजें हैं जो आपके एसेट्स हैं, और फिर एसेट्स एक्चुअल ऐसे होने चाहिए जो आपको इनकम प्रोड्यूस करके दे रहे हो, है ना। तो गाड़ियां एसेट में आप डाल सकते हो, बट रॉबर्ट कियोसाकी कहते हैं वो लाइबिलिटी होती है, जेब से पैसा लेती है। बट पॉइंट इज दिस कि सॉलिड एसेट्स बनाओ लाइफ के अंदर। एंड फाइनली लाइबिलिटीज, ये इंपॉर्टेंट है कि मुझे देना किस किस का है भाई, मेरे ऊपर उधार है कोई, वो लाइबिलिटी में जाएगा। तो लाइबिलिटीज कम होनी चाहिए, ये हमें समझ आता है। बट क्या कोई ऐसी लाइबिलिटीज है, जैसे हमने इससे पहले एक वीडियो बनाई थी कि आप अपनी लाइबिलिटी को भी एसेट में कन्वर्ट कर सकते हो। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप जाके देख सकते हैं, बटन पे लिंक है। बट इंपॉर्टेंट है लाइबिलिटीज को कम रखना और एसेट्स को बढ़ाना, और फिर बजटिंग, इन्वेस्टिंग और डेट मैनेजमेंट के ऊपर ध्यान देना। आई होप इस वीडियो से आपको समझ आए होंगे वो इंपॉर्टेंट लेसन जिससे आप अपना फाइनेंशियल आईक्यू बढ़ा सकते हैं। और जैसे कि ज़्यादातर लोग ध्यान नहीं देते इन एस्पेक्ट्स की तरफ, आप ज़रूर देंगे, मुझे पर्सनली ऐसा लगता है। आपके अगर कुछ सवाल है आप कमेंट्स में ज़रूर पूछ सकते हैं। इनफैक्ट आपके अगर खुद के अपने कुछ विचार हैं, अपना फाइनेंशियल या लोगों का फाइनेंशियल आईक्यू लोग कैसे बढ़ा सकते हैं, उसके ऊपर तो आप कमेंट्स में बताइएगा। हम आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक आप इस वीडियो को शेयर कीजिए, प्यार दे सकते हैं आप इस वीडियो को लाइक करके। अगर आपके पास कोई डीमेट अकाउंट नहीं है अभी तक तो फ्री में जाके आप अपना डीमेट अकाउंट खुलवा सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। इनफैक्ट आप अपना डीमेट अकाउंट खुलवाने के बाद रेफर अर्न करके भी पैसे कमा सकते हैं। I will see you in the next video. Till that time, you subscribe this channel, click on the bell icon and go self-made. Jai Hind.